बच्चो इस वीडियो में मैं आप लोगों को पताने जा रहा हूं How to calculate calls and arrears on allotment of a shareholder who has allotted shares on prorata basis सबसे पहले ये पता करिए कि उसने कितने share के लिए apply किया था अगर उसके allotted shares आपको given हो ठीक है बच्चो तो अगर उसके allotted share given है तो आपको पता करना होगा उसने कितने share के लिए apply किया था तो for example जिस category को belong करता है उसके share applied थे 15,000 और share allotted थे 10,000 और जो हमारा defaulter है उसके पास suppose थे 200 shares तो इससे हम उसके applied share निकाल लेंगे 15,000 उपर रखिए यानि कि उसकी category के total share applied उपर रखिए total share allotted निचे रखिए यानि 10,000 into इसके allotted shares तो इसके allotted share को total share applied से multiply करके total share allotted से divide कर दीजिए इससे इसके applied shares निकल लाएंगे ठीक है बच्चो वहीं उसके अगर share applied given होते और आपको share allotted निकालने होते तो यह process reverse हो जाता उसकी category के total allotted share उपर आज़ते total applied share नीचे आज़ते into इसके applied share इससे इसके allotted share निकलाते यानि कहने का मतलब यह है कि अगर उसके share applied given है तो allotted share निकालो और अगर उसके allotted share given है तो उसके applied share निकालो क्योंकि ऐसे विक्तिके में अप्लाइट शेयर और लॉटेट शेयर दोनों पता होने चाहिए ठीक है बच्चों तो सबसे पहला स्टैप तो यह ही है आपका कि अप्लाइट शेयर पता है तो लॉटेट निकालो लॉटेट पता है तो अप्लाइट निकालो अप्लाइट निकाल ले हैं तो अप्लाइट व कि applied निकालने हैं तो applied का total उपर उसी category के लिखिन के वल और अगर allotted निकालने हैं तो allotted का total उपर जैसे यहां पर आया है क्योंकि यहां पर allotted निकालने थे आपने इससे पहले देखा था जब आप मैं applied निकालने थे तो हमने 15,000 को उपर रखा था 10,000 को निचे into उसके allotted share clear बचो आपका अगला स्टेप यह होगा कि आपको पता करना है उसका कितना access application money आया हुआ है जो कि हमने share allotment account में ट्रांसफर किया होगा तो उसके लिए आप क्योंकि हमें उसके applied share और allotted share दोनों पता हैं तो उनके difference से ये पतर दल दाएगा उसने कितने share extra मांगे थे और जितने भी share उसने extra मांगे थे उसको application money per share से में reply कर देजिए जैसे हमारे example में उसने apply किया था 300 share के लिए उसे allot किये थे 200 share तो इसका मतलब उसने 100 share extra मांगे थे और application money suppose अगर 2 रुपे है तो 100 into 2 हो जाएगा 200 रुपे यानि इसका 200 रुपे है जो पहले का आया हुआ है application से allotment में transfer किया गया है ठीक है बचो तो ये हो गया आपका दूसरा step पहले step में आपने ये पता किया कि अगर उसकी applied share given है तो allotted निकाल लिए allotted given है तो applied निकाल लिए ठीक है बचो दूसरे step में आपने ये पता किया कि उसने कितना application money extra दे रखा था जो कि share allotment account में transfer किया गया और सबसे आखरी step में ये पता करिए यानि step 3 में कि उसका allotment पे call share area कितना है तो हमारे example में हमारे allotted share थे 200 और मान लिया कि allotment money per share है रुपीज 3 तो यानि उसको अभी देने है रुपीज 600 और इसमें से जो आपने step 2 से access application money निकाला था 200 रूपे उसको माइनस कर दीजिए तो उसका calls in area आ गया रुपीज 400 ठीक है बच्चों अगर ये प्रवाटा category belong नहीं कर रहा होता ठीक है तो इसका area रहता 600 मगर क्योंकि ये प्रवाटा category belong करता है इसलिए इसका area area 400 ठीक है बच्चों तो देखिए तीनों steps जो है वह interconnected है यहने की sequence में ध्यान रखेगा इनका आपको पहला जो है जब तक आपको यह नहीं पता होगा कि उसके applied और allotted share कितने हैं तब तक आप यह नहीं पता सकते उसने access application नहीं कितना दिया होगा और जब तक आपको यह नहीं पता होगा उसका access application में कितना है वाता पहले तो तब तक आप उसका allotment का call scenario नहीं निकाल सकते हैं ठीक है बच्चों तो दूसरा step पहले step पे depend करता है तीसरा step दूसरे step पे depend करता है यह तीनों step पर अपलाए करेंगे तो allotment का call scenario निकालने में बिल्कुल भी दिखकर नहीं आएगी आगे जाके call सवरा का अरियर नॉर्मल द्रिगे से निकलेगा बस allotment का अरियर निकालते से नहीं इस बात का ध्यान रखना होता है ठीक है बच्चों तो जब भी किसी व्यक्ति का जिससे प्रवाटा बेसे स्विश्चेर अलॉट कि गए हों अगर आपको allotment का call scenario निकालना है तो यह ती कि गए बच्चों